सभी बच्चों को नमस्कार। बात हो रही है सिंगेज कैलकुलस की, जिसका चैप्टर 5 Application of Derivatives की हम बात कर रहे हैं, जिसकी concept Application Exercise 5.1 की हम बात कर रहे हैं। तो देखते हैं उसका नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए इसका फोर्थ क्वेश्चन क्या कहता है। हम जब तक क्वेश्चन पढ़ते हैं तब तक आप दीदार क्वेश्चन करिए, उसका दीदार हो रहा होगा आपकी स्क्रीन पे। क्वेश्चन कहता है कि find the normal to the curve x is equal to a one plus cos theta and y is equal to a sin theta at theta. ठीक है, prove that it is it always passes through a fixed point and find that fixed point. एक कर्व दिया गया है, क्या दिया है? X is equal to a one plus cos theta, x is equal to a one plus cos theta दिया गया है और y is equal to a sin theta दिया गया है। एक्चुअली यही पॉइंट्स हैं, पैरामीट्रिक फॉर्म आपने पढ़ा हुआ ना, यही पॉइंट है। अगर हमसे कहा जाए कि भाई किस पॉइंट पे आप निकालना चाहते हो जो है नॉर्मल, तो आप कहेंगे यही पॉइंट है, यही एक्स वन है, यही वाई वन है। ये ध्यान रखिएगा, यानी जो एक्स है ना, यही पॉइंट के हिसाब से एक्स वन कोऑर्डिनेट है और यही पॉइंट के हिसाब से वाई वन कोऑर्डिनेट है। Parametric form of the equation आपने पढ़ा है। तो स्लोप कैसे निकालें नॉर्मल का? तो हमें टेंजेंट का स्लोप निकालना आता है, तो पहले तो डेरिवेटिव्स निकालना पड़ेगा। तो जब d y by d x direct कर रहा हूं मैं, निकालने का तरीका क्या होता है? D y by d theta upon d x by d theta, यही होता है ना पैरामीट्रिक फॉर्म में। तो जब आप y को थीटा के रेस्पेक्ट में करोगे तो क्या आएगा? A cos theta, और जो x को करोगे तो a, और 1 का 0, कॉस का minus sine, minus a sine theta, तो ये माइनस का कॉट थीटा आ गया। ये एक्चुअली निकला क्या है? ये m, actually ये m क्या है? Slope of tangent. Slope of tangent किस पॉइंट पर? इसी थीटा वाले पॉइंट पे। हमें तो नॉर्मल चाहिए, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट नहीं चाहिए। तो मैंने कहा देखो भैया, let m1 be the slope of normal, मैंने मान लिया। सो m into m1 क्या होता है? Minus one, because normal and tangent both are perpendicular to each other. Condition of perpendicularity हम जानते हैं। तो जब m1 की वैल्यू निकालोगे तो माइनस वन अपान एम बोले तो minus one upon minus cot theta, यानी कि टेन थीटा, यानी ये तो नॉर्मल की स्लोप निकल आई। अब हमको नॉर्मल का इक्वेशन निकालना है। नॉर्मल का इक्वेशन मतलब equation of line passing through one point, है ना। तो equation of normal Y minus y one is equal to m one x minus x one, तो y माइनस वाई वन यही पॉइंट होगा a sine theta, m one बोले तो tan थीटा और x माइनस और एक्स वन बोले तो मैं ब्रैकेट खोला हूँ minus a minus a cos theta. अब एक लफड़ा यहाँ पर है, नहीं कोई लफड़ा नहीं है, क्योंकि टेन साहब हैं और हर जगह साइन कॉस साहब हैं, तो मैं टेन को भी कहता हूँ भैया आप भी साइन कॉस के टर्म में ब्रेक हो जाओ, है ना। चलिए ब्रेक कर दो। तो अगले स्टेप में इसको क्या लिख देंगे, sine theta upon cos theta, sine theta upon cos theta, और क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, ये इसके साथ आएंगे तो आएगा y cos theta minus a sine theta into cos theta बराबर, इसको अंदर ले जाओ, x sine theta minus a sine theta minus a sine theta into cos theta. देखो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में दोनों ये चीज़ें सेम है तो ये कैंसिल हो जाएंगी, सेम साइन में कैंसिल होती हैं लेफ्ट और राइट में, तो क्या बचा, वही आपका इक्वेशन ऑफ नॉर्मल हो गया। तो यानी ये आपका आ गया, अ, ऐसा करते हैं चूंकि माइनस का ए है तो मैं y को उधर ले जाता हूँ, इसको उधर ले जाता हूँ, तो ये आएगा x cos x sine theta minus y cos theta is equal to a sine theta. ये आपका इक्वेशन ऑफ नॉर्मल हो गया। टैली कर लेते हैं एक बार, x sine theta minus y cos theta is equal to a sine theta. अब अगला पार्ट ये कह रहे हैं कि भाई ये एक फिक्स पॉइंट से पास हो रहा है और वो पॉइंट बताओ। तो एक तो होता आइडिया से देख लो किस पॉइंट से पास हो रहा है। भाई देखो x को जब a लिखेंगे तो a साइन थीटा आ जाएगा और x और y को जीरो करना पड़ेगा क्योंकि कॉस उधर है नहीं। भाई जिस पॉइंट से पास होगा जब वो पॉइंट x और y के, के साथ रखे जाएंगे तो वो सेटिस्फाई होना चाहिए। तो मैं ये मान सकता हूँ कि let it passes through x one y one. मैं मान लेता हूँ कि let normal one equation one is passing through x one y one मान लेता हूं मैं। तो यानी ये पॉइंट इसको सेटिस्फाई करेंगे, यानी ये आएगा x one sine theta minus y one cos theta is equal to a sine theta. तो अगर मैं अच्छा यहाँ पर कॉस है यहाँ पर कॉस नहीं है, तो यहाँ पर जीरो इंटू कॉस थीटा है। तो अगर मैं कंपेयर करूं दोनों तरफ तो यहाँ साइन का जो कोफिशिएंट एक्स वन है, यहाँ साइन का ए है, तो x one is equal to a आएगा और y one is equal to zero आएगा। तो पॉइंट आएगा ए कॉमा जीरो। चूंकि a comma zero x y नहीं है, ए कॉमा जीरो है, एक फिक्स पॉइंट है। प्रूफ हो गया कि एक fix point a comma zero से पास हो रहा है। ठीक है, तो कैसी कही, अच्छी कही ना। तो फिर नमस्कार, अगले क्वेश्चन में फिर कहेंगे। नमस्कार।